आपका वेबसाइट Google पे इंडेक्स हो रहा है, सर्च रिजल्ट में भी आ रहा है, कोई भी कीवर्ड आप सर्च कर रहे हैं तो आपका वेबसाइट दिख रहा है। और सेम केस आपने Bing पे भी सारा आपने जो अकाउंट है वो बना के रखा है, जैसे कि Google Search Console होता है वैसे ही आपने Bing पे भी बना के रखा है, इंडेक्सिंग का अपने रोबोट टेक्स्ट भी डाल रखा है, फिर भी आपका वेबसाइट रैंक नहीं कर रहा है, फिर भी आपका वेबसाइट सर्च में आ ही नहीं रहा है। आपने कुछ भी सर्च किया, इवन साइट का जो नाम है सर्च करके देखा तो भी नहीं आ रहा है, तो क्या प्रॉब्लम हो सकता है इसको आज हम रिजॉल्व करेंगे। चलो फिर ज्यादा देर ना करते हुए हम अपने लैपटॉप स्क्रीन पे चलते हैं और देखते हैं कि किस तरह से इसको फिक्स कर सकते हैं। गाइस इसका बेनिफिट भी मैं बता देता हूं। जैसे कि आपको पता ही होगा, Bing जो होता है वो सबसे ज्यादा यूज होता है यूरोपियन कंट्रीज में और अमेरिका, ऐसे कंट्रीज में ज्यादा Bing यूज होता है और यहाँ से ज्यादा ट्रैफिक आने के भी चांसेस हो जाते हैं। अगर आपने Bing में आपका जो वेबसाइट का सेटअप नहीं करके रखा है तो आप बहुत ज़्यादा ऑडियंस को मिस कर जाएंगे, जो कि आपको बहुत सारा रेवेन्यू जनरेट करके भी दे सकते थे। जैसे कि आपका वेबसाइट सॉफ्टवेयर से रिलेटेड है तो आपका जो ऐड चलता है आपका सॉफ्टवेयर से रिलेटेड आपके वेबसाइट पे ऐड चलता है, तो वहाँ पे जो क्लिक्स होते हैं उसमें ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करने का चांसेस रहते हैं, तो आप उसको मिस कर जाएंगे। तो आपके वेबसाइट को Bing पे कनेक्ट करके रखना होगा जिससे आपको मैक्सिमम ट्रैफिक हर जगह से आ सके। तो आपको मैं अभी चेक करके दिखा देता हूँ आपको चेक कैसे करना है कि आपका वेबसाइट Bing पे रैंक हो रहा है कि नहीं हो रहा है, Google पे रैंक हो रहा है कि नहीं हो रहा है। उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पे चले आना है ब्राउजर पे। ब्राउजर पे हम लिखना है साइट, डबल कॉलन देंगे यहाँ पे और आपके वेबसाइट का नाम यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है, और यहाँ पे सर्च करेंगे। देखिए जैसे मैंने यहाँ पे सर्च किया साइट डबल कॉलन, उसके बाद HTML जो भी हमारा वेबसाइट का नाम है, अगर ये नहीं डालोगे तो भी चलेगा, कोई इशू नहीं। यहाँ पे ये देखिए मेरा वेबसाइट दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे सेम चीज हम Bing पे भी करेंगे। यहाँ पे मैं Bing को ओपन करता हूँ, देखिए मैं यहाँ पे Bing पे आ गया हूँ, यहाँ पे सर्च करेंगे, ये देखिए यहाँ पे कुछ भी नहीं दिखा रहा है, पूरा का पूरा ब्लैंक दिखा रहा है। मतलब जो मेरा वेबसाइट है यहाँ पे रैंक नहीं हो रहा है और इसको रिजॉल्व करना है। तो यहाँ पे गाइज मैं आपको दिखा दूं तो ये मेरा जो वेबसाइट है यहाँ पे Bing पे भी लिंक्ड है, फिर भी मेरा जो सर्च रिजल्ट में कुछ भी नहीं आ रहा है। तो इसका सोल्यूशन मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि किस तरह से आप आपके Bing को सेटअप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे ऐड साइट करना है। ऐड साइट करने के बाद यहाँ पे दो ऑप्शंस मिल जाते हैं, Google Search Console से डायरेक्ट इंपोर्ट कर सकते हो, उसके बाद यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट Bing मास्टर को डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है, वेबसाइट का नाम डाल के। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे सिंपली इंपोर्ट करना है। इंपोर्ट करने के लिए यहाँ पे प्रोसेस है, यहाँ पे बता रहा है, यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे तो ये जो भी अकाउंट आपका इससे है आपको उसको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे, यहाँ पे उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पे देखिए सारा एनालिटिक्स जो है वो लेगा, यहाँ से कंटिन्यू करेंगे।
जैसे कंटिन्यू करेंगे, देखिए हमारा जो वेबसाइट है, वेबसाइट को सिलेक्ट कर लेंगे, जो भी आपका वेबसाइट है यहाँ पे इंपोर्ट कर लेंगे। जैसे ये डायरेक्टली इनका कोलेबोरेशन है Google Search Console से और Bing मास्टर एक दूसरे से कनेक्टेड है, मतलब उन्होंने टाई अप करके रखा है। डायरेक्टली सारा डेटा यहाँ पे पुल कर लेगा और देखिए यहाँ पे डायरेक्टली एक मिनट भी नहीं लगा, आपका वेबसाइट पूरा का पूरा यहाँ पे सब कुछ इंपोर्ट कर लिया है Bing मास्टर ने। यहाँ पे डन करता हूँ, ये देखिए हो गया। यहाँ पे आप देखेंगे तो हमारा जो ब्लिस्टर सोल्यूशन जो नया वेबसाइट है वो यहाँ पे ऐड हो चुका है। अभी यहाँ पे गाइज आपको क्या क्या डाल के रखना है वो भी मैं बता देता हूँ। जैसे कि आपका जो यूआरएल है उसको आप एक एक करके खुद से सबमिट भी कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको sitemap डालना है। यहाँ पे देखिए इसने sitemap को भी वहां से इंपोर्ट किया है Google Search Console से, ये भी आ चुका है। और यहाँ पे आपको चले आना है दूसरा, यहाँ पे टूल्स में आना है। यहाँ पे robot डॉट टेक्स्टर जो है ना, robot.txt को आपके जो वेबसाइट है उसके अंदर डालना है। उसको कैसे डालना है वो भी मैं बताता हूँ। यहाँ पे सिंपली देखिए यहाँ पे फैचिंग कर रहा है, वो चेक कर रहा है कि आपके जो वेबसाइट पे है कि नहीं है। यहाँ पे देखिए जीरो जीरो का रिजल्ट आया, इसका मतलब आपके वेबसाइट पे नहीं है। आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे प्रोसेस करेंगे। प्रोसेस करने के बाद यहाँ पे डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है, यहाँ पे डाउनलोड कर लेंगे। देखिए हमारा ये robot.txt file यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। अभी आपको करना क्या है, ये जो robot.txt मैंने दो बार डाउनलोड किया इसलिए दो बार यहाँ पे टू नंबर्स दिखा रहे हैं। आपको सिंपली इसको रीनेम करना है और इस वाले जो robot.txt है इसके फाइल को आपको अपलोड करना है। कहाँ पे अपलोड करना है, आपके डायरेक्टरी देखिए यहाँ पे दिखा रहा है blister pack solution dot com, मतलब जो हमारा पब्लिक HTML होता है उसके अंदर ये robot.txt file को ऐड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे इसको अपलोड कर देंगे तो इस फिर उसके बाद आप चेक करेंगे ना तो ऑटोमेटिकली आपका यहाँ पे दिखा देगा वन नंबर, मतलब आप यहाँ पे इसको मिल जाएगा, ठीक है। तो आप जैसे ही अपलोड कर लेंगे, यहाँ पे मैं इसको करके नहीं दिखाऊंगा because already देखिए यहाँ पे बता रहा है, देखिए ये वाला जो टेक्स्ट है इसके अंदर आपको डालना है। तो ये वाला प्रोसेस मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि ये प्रोसेस भी और ऐड करूंगा तो ये वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको सब कुछ डाल देना है, ठीक है। अभी गाइज ये बात हो गया कि किस तरह से हमको ऐड करना है। यहाँ पे दूसरा मेथड है वो मैनुअल मेथड है। यहाँ पे आपके वेबसाइट का जो नाम है यहाँ पे डाल देना है। जैसे कि यहाँ पे सपोज मैंने कोई वेबसाइट है, आपको यहाँ पे वेबसाइट का नाम डालना है, ऐड करना है। जैसे देखिए साइट ऑलरेडी एडेड बता रहा है क्योंकि मैंने ऐड कर लिया हूँ, ठीक है, इसके वजह से यहाँ पे दिखा रहा है। गाइज यहाँ पे जो मैनुअल मेथड है वो काफी लंबा प्रोसेस है, सब कुछ आपको मैनुअली ऐड करना पड़ेगा, sitemap ऐड करना पड़ेगा, सब कुछ।
आपका Google Search Console में ऑलरेडी सब कुछ एडेड है, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं, डायरेक्टली sitemap सब कुछ इंपोर्ट कर लेगा। सेव ऑफ लॉट ऑफ टाइम बोल रहे हैं यहाँ पे, आपको यहाँ पे मैनुअली सब कुछ करना पड़ेगा। इससे अच्छा मैं प्रेफर करूंगा Google Search Console से आपका ऑलरेडी लिंक्ड है तो Google Search Console आर यहाँ पे आप इंपोर्ट कर लो, ठीक है। तो इस तरह से गाइज आपको आपका जो सेटअप करना है Bing मास्टर पे आपका अकाउंट बना के। अभी बात करते हैं गाइज, अगर सपोज आपने सब कुछ डाल रखा है फिर भी आपका जो वेबसाइट है यहाँ पे रैंक नहीं कर रहा है, ठीक है, तो आपका सर्च में कुछ भी नहीं आ रहा है, तो उसके लिए क्या करना है आपको, उसके लिए आपको करना है यहाँ पे आपको मैं एक लिंक दूंगा सपोर्ट का, जो Bing मास्टर का सपोर्ट है। अगर आपका वेबसाइट ऑलरेडी लिंक्ड है और आपका इंडेक्स नहीं हो रहा है तो उसके लिए आपको एक मेल लिखना पड़ेगा। मेल लिखने के लिए यहाँ पे देखिए जो bing dot com web master, फिर उसके बाद स्लैश सपोर्ट, इस वाले वेबसाइट पे आपको जाना है। अगर आप लॉग इन है डायरेक्टली यहाँ पे आपका दिखा देगा, नाम दिखा देगा, ईमेल आईडी दिखा देगा। उसके बाद यहाँ पे कौन से वेबसाइट में प्रॉब्लम है वो सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है, यहाँ पे इंडेक्सिंग, ठीक है, इंडेक्स नहीं हो रहा है, ठीक है, इंडेक्सिंग प्रॉब्लम है, तो what do you want need help यहाँ पे बता रहा है, my website is not indexing, ठीक है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको सारे स्टेप को फॉलो करने हैं, जैसे कि आपने यहाँ पे robot.txt file है उसको डाला है कि नहीं, वो सारी चीजें यहाँ पे बोल रहा है, ठीक है। अगर फिर भी नहीं होता, स्टिल हैव क्वेश्चन, तो यहाँ पे एस करेंगे और इसके बाद यहाँ पे आपका जो मेल है एक मेल ड्रॉप करेंगे। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे चैट जीपीटी में जाता हूँ। तो गाइज यहाँ पे मैंने लिख दिया write mail to Bing master support, my website is not ranking and indexing when I searching on Bing but it's ranking on Google, please check and resolve issue, ठीक है, रिजॉल्व द इशू यहाँ पे बोला। तो यहाँ पे जैसे मैंने एक क्लिक किया, अभी ये एक हम मेरे को एक मेल लिख के देगा। तो यहाँ पे इसने एक मेल लिख के दे दिया, इसको हमको कॉपी करना है, ठीक है। यहाँ पे ट्रांसलेटर में हमको करना क्या है, यहाँ पे वेबसाइट को पेस्ट कर देना है, योर कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन भी दे देना है, आप कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन देना है तो दे सकते हैं। और सिंपली आपको करना क्या है, इसको कॉपी कर लेना है, ठीक है, यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। गाइस यहाँ पे लिमिट है, यहाँ पे ज़्यादा वर्ड नहीं सपोर्ट करता है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, and my website name link यहाँ पे डाल देते हैं, लिंक।
ये देखिए यहाँ पे ये बॉडी लिख दिया। अभी इसको इतना ही करके आप डाल सकते हो क्योंकि ये डिस्क्रिप्शन है तो डिस्क्रिप्शन डॉट में लिखो वी फाइव, आपको यहाँ पे कैप्चा भर देना है और यहाँ पे गेट हेल्प करेंगे। देखिए यहाँ पे your request has be submitted, यहाँ पे एक मैसेज आ गया आपका रिक्वेस्ट सबमिट हो चुका है। तो गाइज इस तरह से आप अब किसी भी वेबसाइट का जो अगर आपका वेबसाइट आपने सेटअप कर रखा है फिर भी रैंक नहीं हो रहा है तो इस तरह से आप एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर सकते हो, जिससे विद इन 24 आवर्स आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। अगर नहीं हुआ तो 48 आवर्स में जरूर हो जाएगा। तो गाइस कैसा लगा वीडियो? अगर वीडियो आपको हेल्पफुल रहा हो और कोई भी कमेंट हो या फिर कोई भी क्वेश्चन हो, आप नीचे कमेंट में आप ड्रॉप कर सकते हो कमेंट। और चलो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching friends.
Subscribe now and press the bell icon.